नमस्कार दोस्तो मैं अभी आपका स्वागत करता हूं इस वीडियो में और आज हम लोग बात करेंगे टावर विवेरा की जो की एक नियूली लॉंच प्रीमियम टावर है एस पार्कवे सोसाइटी के अंदल यह सोसाइटी सेक्टर 150 नुएडा में है तो सबसे पहले हम लोग प्रजेक्ट की कनेक्टिविटी को और धन मैं आपको दिखाऊंगगे इस टावर की एंट्रेंस लॉबी और साथ ही मैं आपको दिखांगे एक सैंपल फ्लैट की वीडियो तो चलेए वीडियो को शुरू करते हो चलते हैं सीधा प्रजेक्ट साइट पर तो अभी हम लोग पहुंच जाते हैं और टावर विवेरा के सामने पहुंच जाते हैं तो अभी हम लोग उन अपनी जर्णी को स्टार्ट कर दिया है तो अभी हम लोग जिस रोड पर चले हैं सेक्टर की सबसे चौड़ी रोड है यह 45 मीटर वाइड रोड है जो कि सीधा कनेक्ट होती है एस पार्कवे प्रोजेक्ट पर अगर हम लोग राइट हैंड की बात करें तो सबसे फैरा प्रोजेक्ट पढ़ता है इस सेक्टर में एस पार्कवे अभी लेफ्ट हैंड पर जो भी आपको प्रोजेक्ट दिख रहे है लाइक यह आपको प्रोजेक्ट दिखता है यह ATS का प्रोजेक्ट है प्रिस्टीन 1, प्रिस्टीन 2 और जस्ट इसके बाद में जो प्रोजेक्ट आता है वो भी एस ग्रुप का ही प्रोजेक्ट है एस गॉल्फ साल जोकी डड़ि तो मॉविन प्रोपर्टी है उसके बाद तो और प्रजेक्ट आते हैं महागुन मिडोज और सेटी वैनिस बात करें सेक्टर की तो यह एंसी आर का सबसे ग्रीन सेक्टर है जो कि फैला हुगा है करीब 600 एकड की लैंड में जिसमें से आपको 480 एकड ओपन एरिया मिलता है क्योंकि इस सेक्टर को ऐसे स्पॉर्ट सेट क्योंकि सेक्टर के सराउंडिंग में आपको काफी सारी एक्सप्रेस वे मिल जाते हैं लाइक नुटा ग्रीटर नुटा एक्सप्रेस वे है यमने एक्सप्रेस वे है इस्टन पैरिफेरल एक्सप्रेस वे है उसके लाव यहाँ पर दो एक्सप्रेस वे हैं जो कि अंडर कं सबसे बड़ा सेक्टर भी है तो कुछ एक चीज हैं जो सेक्टर 150 के बारे में काफी अच्छी है वैसे मैंने सेक्टर 150 के ऊपर एक फूरा व्लॉग से एरके हुआ है तो अगर आप उस व्लॉग को देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक द पीपर और देखते हैं सबसे पहले लॉबी को और देन देखते हैं हम लोग सेंपल फ्लैट को हिएर सेंपल, कि पता है, भीचे शोहिए को आपने, hoping to help un झाल झाल तो अभी हम लोग आ चुके फ्लैट के एंट्रेंस पर उन्टरी के साथ ही आपको इत्षिट का डॉल एंटिर करते हैं सबसे पहले आपको कपी स्पेसियस पूरा लिविंग और डाइनिंग का एरिया होता है इसमें आपको इट्लियन मार्वल मिलता है इस फ्लैट के जो सबसे अच्छी चीज है इसके साथ आपको 50 फिट की आपको बालकनी मिल जाती है जो की पूरी रणिंग बालकनी है जो कि यहां से स्टार्ट होती है और लास्ट में एंट तक जाती है और यहां से आपको यह व्यू आता है सामने यह गोद्रीज ग्रूप का प्रजेक्ट है पाम नेटरीट इसमें बेसिकली 20 टावर्स है जिसमें इनके 16 टावर्स लो राइज हैं ग्राउंड प्रस 6 फ्लोर की हाइट है यहां पर अगर आप उपर के फ्लोर्स में लेते हैं तो आपको यहां पर भी अच्छा व्यू आता है तो यह पूरा लिविंग और डाइनिंग का एरिय होता है अब चलते हैं की तरफ तो यह पूरा कीचन का एरिय हो जाता है kitchen में आपको दोनों तरफ slab मिल जाती है तो काफी spaces kitchen है 290 square feet के साब से काफी अच्छा kitchen मिलता है आपको आपको सभी bedrooms में wooden flooring मिलती है यहाँ पर 3 bedrooms है तीनों ही bedroom में आपको wooden flooring मिलती है यह सबसे पहला bedroom हो जाता है again इसके साथ वो connected balcony होती है जो हमने starting में देखी थी इसके साथ आपको एक washroom में मिल जाता है यह common washroom है कोई आपके घर में guest आता है तो वो भी इसको use कर सकता है तो इसमें आपको यहाँ से भी entry मिल जाती है और यहाँ से तो entry है ही इसमें और यह cupboard के लिए space मिल जाता है आपको यह बालकनी वाले एरिया है अगेन यहाँ से आपको वही view आता है गोद्रिश पार्म रिट्रिक्ट और बीच में एक road हो जाती है तो यह आपको सबसे पहला कमरा होता है यह second bedroom इसके साथ आपको वेंट्रिलेशन के लिए बालकनी मिल जाती है इसमें आपको बीच में छोटा सा पार्खोगा उसका भी वाएगा इसके साथ भी आपको अगेन एक separate वास्ट्रो मिल जाता है अब हम लोग चलते हैं master bedroom की तरफ तो master bedroom में जैसे आप एंट्रि करते हैं छोटा सा आपको fire area मिल जाता है master bedroom में आपको dressing area के लिए बी space मिल जाता है इसके साथ अगेन वही connected वालकनी होती है यह put a dressing area हो जाता है इसमें आप अपनी तरीके साल मेरा प्लान कर सकते है इसके साथ आपको separate washroom मिलता है अब चलते हैं सर्वेंट रोम की तरफ जो की किचन के थुरू भी connected है और आप उसमें बाहर से भी एंट्रि कर सकते हैं और यह servant room हो जाता है servant room के साथ भी आपको separate toilet मिलता है और इसमें यहां से भी entry होती है तो बाहर से भी आ सकते हैं और अगर आप यहां पर lock कर देते हैं यहां पर lock कर देते हैं तो separate हो जाता है आपको पूरा servant room आप इसको अगर as a study room भी उज़ करना चाहिए तो भी उज़ कर सकते हैं तो अब यह हम लोगों ने complete flat को देख लिया है तो अगर आप इस property को visit करना चाहते हैं प्रॉपर्टी के बारे में कोई इफॉर्मेशन चाहते हैं तो आप नीचे देगे नंबर पर call या वाट्सब कर सकते हैं तो अगर आप उनके बारे में जानना चाहते हैं तो भी आप नीचे देगे नंबर पर call या वाट्सब कर सकते हैं थैंक्यू फर वाचिंग टेक केर